हेलो एवरीवन, आज हम लोग इंग्लिश ग्रामर देख रहे हैं जो क्लास फोर्थ की किताब है। इसमें लेसन वन द सेंटेंस हम लोग पढ़ेंगे। सेंटेंस का मतलब होता है वाक्य। Read the following groups of words, शब्दों के निम्नलिखित समूहों को पढ़ें। इसमें फर्स्ट नंबर दिया हुआ है द केम सुन टीचर, जल्द ही शिक्षक आ गए। सेकंड है the was forest absolutely silent, जंगल बिल्कुल खामोश था। थर्ड नंबर है the birds work all day long, पक्षियों ने पूरे दिन काम किया। और फोर्थ नंबर है plants need soil, air, water and sunlight to grow, यानी कि पौधों को बढ़ने के लिए मिट्टी, वायु, जल और सूर्य की प्रकाश की आवश्यकता होती है। Out of the four groups of words given above, only the last two groups make complete sense. Hence, only the last two groups of words are sentences. ऊपर के जो शब्दों के चार समूह दिए हुए हैं उनमें से लास्ट के दो समूह ही कंप्लीट सेंस दे रहे हैं, इसलिए इन्हें वाक्य कहते हैं। वाक्य किसे कहते हैं इसको देखेंगे हम लोग। What is sentence? Sentence क्या है? A sentence is a group of words that makes complete sense. शब्दों के सार्थक समूह को ही वाक्य कहते हैं। सार्थक का मतलब होता है अर्थ रखने वाला, यानी शब्दों का ऐसा समूह जिससे कोई अर्थ निकल रहा हो वह वाक्य कहलाता है। A sentence always begins with a capital letter. Sentence हमेशा कैपिटल लेटर के साथ स्टार्ट होता है। A sentence usually has a full stop at the end, और एंड में फुल स्टॉप लगता है। Look at the following groups of words. शब्दों के निम्नलिखित समूहों को देखें। फर्स्ट नंबर दिया हुआ है the is crying baby, second है has the tail a cow, third number है sang song a very sweet he. These groups of words do not make complete sense because the words in them are not placed in a proper order. शब्दों के इन समूहों का पूर्ण अर्थ नहीं है क्योंकि इनमें शब्दों को उचित क्रम में नहीं रखा गया है। Read these groups of the same words again. उसी शब्दों के इन समूहों को फिर से पढ़ें। द बेबी इज क्राइंग, बच्चा रो रहा है। The cow has a tail, गाय की एक पूंछ होती है। He sang a very sweet song, उसने एक बहुत ही प्यारा गीत गाया।
Now each of these groups of words has a complete meaning as the words are arranged in a proper order. अब इन शब्दों के प्रत्येक समूह का पूरा अर्थ निकल रहा है क्योंकि इन शब्दों को उचित क्रम में व्यवस्थित किया गया है। इस तरह आज हम लोगों ने सेंटेंस के बारे में पढ़ा कि सेंटेंस क्या है, यानी कि वाक्य क्या है। अब इसी पे आधारित हमारा एक्सरसाइज है। इसमें कुछ शब्दों के समूहों को दिया गया है, जिसमें से हमें बताना है कि कौन सा सेंटेंस है और कौन सा सेंटेंस नहीं है। तो जो इसमें सेंटेंस होगा उस पर टिक लगाना है और जो इसमें सेंटेंस नहीं है उसको क्रॉस कर देना है। तो बच्चे इसको बनाएंगे, कौन सा सेंटेंस है कौन सा सेंटेंस नहीं है। धन्यवाद।